नमस्कार, आप सभी दर्शकों को एक बड़ी और अहम जानकारी हम आपको बता दें कि अगर आपकी उम्र 45 वर्ष से अधिक है तो 1 अप्रैल से आप कोरोना की वैक्सीन लगवा सकते हैं। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने कोरोना वैक्सीन के लिए बीमारी का सर्टिफिकेट लाने की शर्त वापस ले ली है। केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में फैसला हुआ कि अब 45 वर्ष से ज्यादा उम्र के हर व्यक्ति को कोरोना का टीका लगाया जाएगा, भले ही उसे कोई बीमारी ना हो। बता दें कि अब तक बीमारी का प्रमाण पत्र पेश करने के बाद ही कोरोना वैक्सीन रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी हो पाती थी। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कैबिनेट का फैसला बताते हुए कहा कि हमें पता है भारत में वैक्सीनेशन अच्छा और तेजी से हो रहा है। आज तक चार करोड़ तिरासी लाख लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। इनमें से 80 लाख लोगों को दूसरी डोज मिल चुकी है। पिछले 24 घंटे में रिकॉर्ड साढ़े बत्तीस लाख लोगों को डोज दी गई है। टास्क फोर्स की सलाह के आधार पर दो फैसले लिए गए हैं। पहला फैसला यह है कि 1 अप्रैल के बाद 45 के ऊपर कोई भी हो, सबको वैक्सीन उपलब्ध होगी। जावड़ेकर ने कहा कि कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए 45 साल से ऊपर के व्यक्ति को डॉक्टर का सर्टिफिकेट लाने की जरूरत नहीं है। 45 से ऊपर उम्र है तो उसे मिलेगी। उन्होंने कोविशील्ड वैक्सीन की पहली और दूसरी डोज के बीच की टाइमिंग बढ़ाए जाने के नए निर्देश पर कहा कि यह वैज्ञानिकों की राय है। उन्होंने बताया कि दूसरा फैसला यह लिया गया कि जो वैक्सीन के दरमियान 4 से 6 सप्ताह का गैप था, उसे अब वैज्ञानिकों ने पाया कि कोविशील्ड का डोज 4 से 8 सप्ताह तक लेना फायदेमंद है। इसीलिए हमारे सबको दरखास्त है कि जो भी 45 से ऊपर है वह अपना नाम रजिस्टर करे और अपॉइंटमेंट लेकर टीका लगवाएं। गौरतलब है कि भारत में कोरोना वायरस के खिलाफ टीकाकरण अभियान की शुरुआत 16 जनवरी से शुरू हुई थी। तब सिर्फ स्वास्थ्य कर्मियों और अग्रिम मोर्चों पर तैनात कर्मचारियों को कोविड वैक्सीन लगाई गई थी। 1 मार्च से टीकाकरण अभियान का दूसरा चरण शुरू हुआ तो 60 वर्ष से ऊपर के बुजुर्गों को प्राथमिकता दी गई। साथ ही 45 से 60 वर्ष के वैसे लोगों को भी टीका लगाए जाने का प्रावधान किया गया हो कि किसी ना किसी गंभीर बीमारी से जो पीड़ित हैं। सरकार ने ऐसे लोगों के लिए बीमारी का प्रमाण पत्र देना अनिवार्य कर दिया था। अब जब 1 अप्रैल से टीकाकरण अभियान का तीसरा चरण शुरू होगा तो किसी का बीमारी का प्रमाण पत्र देने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि 45 वर्ष से ऊपर के हर व्यक्ति को वैक्सीन दिए जाने का ऐलान किया जा चुका है। दरअसल 9 फरवरी के बाद से देश में कोरोना की दूसरी लहर आ गई है। उस दिन से देश के अलग-अलग राज्यों में डेली कोरोना केस की संख्या धीरे-धीरे बढ़ने लगी है। 15 से 21 मार्च के बीच कोरोना केस में हैरत अंगेज वृद्धि दर्ज की गई है। खासकर महाराष्ट्र ने तो 21 मार्च को पिछले कोरोना पीक को भी पार कर लिया है। ऐसे में एक्सपर्ट्स टीकाकरण अभियान का दायरा बढ़ाकर इसमें तेजी लाने की सलाह दे रहे थे, जिसे सरकार ने मान लिया है। बताते चले कि अब 1 अप्रैल से 45 वर्ष से ज्यादा उम्र के हर व्यक्ति को कोरोना वैक्सीन लगेगी। अब बीमारी का सर्टिफिकेट देने की जरूरत नहीं होगी।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।